नमस्कार आप सभी का स्वागत है हिंदुस्तान समाचार में इस वक्त हमारे साथ हैं अंतराष्टिय संयोग परिस्द के मानद निदेशक नराइन कुमार जी और हमारे साथ अंतराष्टिय संयोग परिस्द के सरीकेटरी गुपाल अरोरा जी सर स्वागत है सबसे पहले आपक तो क्या धांदली कारों प्लग रहे हुआ पर इस चुनाओ के बारे में बात जब करते हैं तो थोड़ा प्रिष्ट भूमी में समझना पड़ेगा कि दिसंबर 2018 में जो अपोजिशन पार्टी है वो एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आई थी 65 सदस्यों की पार्लियमेंट है वो नो कॉन्फिडेंस मोशन 33-32 से पास हुआ तो जिसका मतलब यह हुआ कि जो वहां की जो रूलिंग पार्टी थी इसके प्रेजिडेंट जो है वो ग्रेंगर है वो वोट आउट हो गई थी लेकिन उन्होंने इस फैंसले को माना नहीं फिर एक लंबी कानूनी लड़ाई चली गयाना की हाई कोर्ट के बाद में करिबियन कोर्ट ओफ जस्टिस तक वो मामला गया और जून 2019 के अंदर जो है करिबियन कोर्ट ओफ जस्टिस ने यह रूल किया कि नो कॉन्फिडेंस मोशन वास वैलिडली पास्ट तो फिर उन्होंने और किया कि आप एक नया चेयर्मेन गयाना इलेक्शन कमिशन का आप अपॉइंट करें मिल के दोनों पार्टियां अपॉदिशन और रूडिंग पार्टिय जो वहां के कानून का यह प्रावधान है तो पुराने चेयर्मेन की अपॉइंट्मेंट भी उन्होंने अनकॉंसि चाहिए तो वो सब करते करते मार्च 2020 आ गया तो कुल मिलाकर पहली बात तो यह समझने की है कि जो सरकार दिसंबर 2018 में कॉण्फिडेंस लूज कर चुकी थी वो लगबग 15 महीने जो है वो as a caretaker government चलती रही इस प्रिष्ट भूमी के बाद में गयाना के अंदर जब चुनाव हुए तो उसका counting प्रोसेस भी एक कानून के तहत जो है वो पूरा निर्धारित है टैबूलेशन और काउंटिग प्रोसेस तो ये जो अभी का जो विवाद है वो उस काउंटिग और टैबूलेशन प्रोसेस के ऊपर है और उसमें जो आरोप है और जिसमें तथ दिख रहे हैं वो ये है कि election commission में जो returning officer था उसने जो वहां का जो सबसे बड़ा region है region 4 उसमें जो tabulation process और counting का जो process किया वो जो इसको हम statement of polls कहते हैं उसके साथ में match करता हुआ दिख नहीं रहा था और ऐसा आरोप लगता है कि जो पाकी नौ रिजन्स हैं उसमें ये जो opposition party भरत जगदेव की जो है PPP वो जीत रही थी और इस दसमें रिजन के result जिस तरीके से आरोप ने मतलब जो है उसको present करने का प्रयास किया हलाकि वो प्रयास बाद में फिर दुबारा कोर्ट में मामला गया और उन्होंने उसको injunction पास किया तो उसमें ऐसा लगा कि जो party ruling है क्रैंगर की वो उसको कुछ फाइदा पहुँचाने का कोशिश की गई है जिसको foreign governments ने, international observer bodies ने अलग अलग देशों के मतलब जो heads of state है या विदेश मंतरी है उन्होंने इसके उपर अपनी प्रतिक्रिया ती हैं सर आप मुझे ये बताए कि गयाना की राजनीती में भारतियों कितनी बड़ी भूमिका होती है ऐसा है कि जब दुनिया में दास प्रथा शमाप्त हुई तो जो अंग्रेज, फ्रेंच, जच, कॉरनाइजर थे उनको मजदूरों किया वसकता थी कई देशों से मजदूर आये चीन से, पूर्टगाल से लेकिन वहां के जलवाईयों में वे काम नहीं कर सके क्योंकि भारत ब्रिटिस इंडिया था तो पहले पहल यहां कंपणी ने लिखा कि भारत से मंबाया जाए क्योंकि भारत में वहां आर्थिक स्थिति में ठीक नहीं थी, यहां बदूवा मजदूर भी रहते थे यहां से ठख फुसला कर सबसे पहले 1834 में कुछ छोटा नाजपूर और मातुरा के मजदूरों को ले रहे जिसको वो लोग हिल पुली कहते थे उसके बाद बिहार यूपी से मजदूर जाते रहे कुछ पंजाब से भी गए और दक्षिन में उस समय में मद्रास प्रेसिजेंसी से गए 1834 में मौरिसस गए और करेवियन में जो साउथ अंडिका में है और हम लोग वेस्ट इंडीज भी कहते हैं तो उसमें सबसे पहले 1831 में वहां गए तो भारतियों की संख्या उस समय में तो बहुत जादा थी क्योंकि मालिक होते थे अंग्रेश लेकिन जो अफ्रिकन थे जिहोंने दासपर्था से मुल्ति पाई थी उनको यह अच्छा नहीं लगा क्योंकि वो चाहते थे कि यह सिस्टम जो है वो समाथ हो जाए अंग्रेज में कहते हैं तो उनको तब से भारतिये और अफ्रिकन के बीच में एक जो है बहुत बहुत महत हैं और भारतिये वहां के जो अर्थ वहां की जो एकोनमिक कंडिसन है उसके आधार है क्योंकि जो वहां के एफ्रिकन है वो काम नहीं करते हैं यहां यह लोग खेट में गन्यों के खेट में काम करने गये थे वहां वो खेटी करते हैं पढलिग गये और उसके बाद बड़े जब चुना हुआ, तो एक वहां के बरे निता थी, जो पूरे करवियन के निता थी, उनका नाम का रख्रा छेदी जगन, वो छेदी जगन, क्या वो इंडियन थे? इंडियन मूल के थे, वो छप्रा और वर्ष्टी से उनका संबन था, उनके माता पिता, शेकन जन्रे सथे, तो कोई एक छप्रा से थे, एक वर्ष्टी से थे, तो इंडियन थे और वो इंग्लैंट से पर के आय थे, तो उन्हों नी आजादी की लगाई शुरू की, और 53 भी, 1953 में वो चुनाव जीते, और चुनाव इसलिए जीते कि जब यहाँ पर उनी, वो स्वतंतता मिल गया था, तो उस समय में स्वतंता मिलने के बाद पूरी आजारी नहीं मिली थी, और उस स्वतंतता के बाद जो है, उन्हों ने उस चुनाव को जीता, चुनाव जीता तो उन उन्हों ने एक अफ्रीकन नेता बर्नहम को साथ दिया और बर्नहम और जगन मिल करके सरकार चलाते थे अंग्रेजों ने अमेरिकन पावर ने देखा कि कहीं ये क्यूबा जैसी सरकार न बन जाए इसलिए उन लोगों को अपदस्त कर दिया संविधान बदल दिया उनीस सो पच्वन में दोनों साथ साथ यहां आये और इंडियन पार्लियामेंट सेशन में नहीं था लेकिन सेंट्रल हॉल में पंदित जवाहर लाल लेहरू ने उनका रिसेप्शन दिया हाला कि उन्होंने लिखा कि बहुत हमें सहायता नहीं मिल सकी जिस तरह अभी भी सहायता नहीं उनको मिल रही है लेकिन उनको एक सम्मान वर्हा और यह लगा कि भारत उसके पाच है लेकिन जब वो लॉट के गए तो अंग्रेजों का जो फूट डालो और साशन करो को नीथ हम जो है वहां पर भारत बिरोधी माना जाता था भारतियों को कष्ट देता था वहां कि अफ्रिक अफ्रिकन समाज को उत्साहित करता था कि भारत के लोगों के पास धन है उसको लुटो मरो तो इसके खिलाप जगन ने एक आंदोलन सुरू किया और उस आंदोलन के कारण व उससे खतरनाक जंग से चुनाओ होता था उनिस्व सतर में रिपब्लिक हुआ उसके बाद बराबर बर्नहम और उनिस्व बावन तक बिला 92 तक उन ही की सरकार बनी क्योंकि वो चुनाओ कराते ही नहीं थे वो चुनाओ से पहले रात में घोड़े दोरा देते थे कि जो आए और जब बर्नहम की मिर्ट्व हो गई वाइट हुआ बर्नहम का स्री मतिहिंद्र गांदी से भी बहुत अच्छा रिलेशन था इसलिए वो काम नहीं चल रहा था तो एक परिवेक्षक डल और अब जर्वर स्टीम वहां भी जा गया कॉमन वर्त का भी और इंटरनेशनल में जिसमें भारत के भी भूत्पुर्व विदेश राग्जी मंतरी उरिशा के थे अटल जी के साथ वो भी एक सदस्टे थे और उन लोगों ने चुनाव निस्पक्ष करवाया और डाक्टर जगन फिर से रास्टपती हुए है तईस वरसों तक जिसको कहते है पी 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 आम ब अब पीपल्स प्रोग्रेश्व पार्टी के नेता जो फाजर आफ नेशन कहें जाते हैं वह ड़क्र जगन थे उनकी मृत्व के बाद उनकी पत्नी बनी और उसके बाद भरत जगद्यों यह भरत जगद्यों दो टर्म रास्त्तपती रहे और उन्होंने खुद संवीधान म यह संसोधन करवाया कि दो टर्म से जाड़ा कोई रास्त्रपती नहीं रह सकता है। उसके बाद जो चुनाव हुआ उसमें भी दोनेल्ड राम उतार चुनाव जीता। लेकिन उसके सरकार पर इसी तरह डिफेक्शन हो गएरा कराने की कोशिस की, तो उसनी मर्यादापुर्वा खुद मिड्टर्म पॉल की पोशिना करती है। यह पंद्रह में। तो थाइस बास तक उनकी सरकार चली और सभी देशन से उनका सहयोग था। Commonwealth के अच्छे में बढ़ते, शन्युक्त रास्ति में उनका प्रभा हो था। इसके बाद जो अभी सरकार बनी है। 2015 के बाद कौन से पार्टी के सरकार है वहाँ पे गया ना में। A.P.N.U. Alliance for Partnership for National Unity. Partnership for National Unity Alliance for Change, A.F.C. इनकी मिलजूरी सरकार बनी। इस सरकार में भी रहन मंत्री उसने एक भारतिय को रखा। और उस भारतियों को रखा दांगमुटो को। लेकिन वे लोग भारत विरोधी हैं। और उन लोगों ने भारतियों को फिल से प्रतारित करना शुरू कर दिया। तो वहाँ क्या आर्थिक विकास भी रोप गिया। और अंतरराष्ट्रिय संबंध भी धीले पड़ गया। क्योंकि दक्टर जगन जैसा व्यक्ति था उसके सामने में देंजर कहीं ठिकता नहीं था। एक बात और है, जब बन्हम अन्या अत्याचार कर रहते तो उसके मिलिटरी का से के लिए अफड आद्मी था। और अपने घर में बर्णम की मूर्तियों को रहते पूजा करता है। तो वह वहाँ जो बन्हम अत्याचार अन्या करते थे वह इसी के ज़िये करते थे। तो एक बुजानम से फार गरो पाइन साथा। वी कहते थे कि 65 मेंबर्स हैं तो अधा उसका साड़े बत्तेस होता है तो कम से कम एक और एक और एक्स्रा होना चाहिए तो हो गए साड़ेतेस पर उनका यह और्गुमेंट था तो 16 तेटिस नहीं सकता तो उन्हों ने घा भी 34 तेटिस होगा तब पास होगा, लेकिन यह तो मानने वाली बात नहीं है, सवाल यह है, कि एक तरफ 32 और एक तरफ 33 तो 33 वला जादा है ना, तो हुआ ही जीतेगा, वो मानने से उन्होंने मना क करता है कि रिकांटिंग होता है अगर तो पीपीप की सरकार बनी कि वहां पर देखो इसमें बहुत अभी इफस और बट्स हैं आप यह समझे कि दो मार्च को चुनाव हुए इस दोरान जिस तरीके से व्यवहार रिटर्निंग ऑफिसर का रहा वहां पर जिस तरह से जो चेर प करेगा कि जो बैलेट बॉक्स हैं वो कितने सुरक्षित वहां पर जो है वो पड़े रहे तो यह एक बड़ा सवाल है क्योंकि आप एक चीज समझ लीजिए कि गयाना का जो जोग्रफी है वो क्या दो लाक बंदरा हजार स्कूर किलोमीटर का एरिया है और अबादी उसकी सि बहुत स्पार्सली पॉपूलेटिड है मतलब यह जग है तो इसलिए उसको जैसे जो उसके दस रिजन वो इलेक्शन के लिए जब उन्होंने किये हैं हालके जादा कंसेंट्रेशन तो रिजन फोर में है जिसके उपर मुख्य विवाद जो है बाकी नौ के बारे में इतना है क्योंकि जो रिजन फोर है वो आल्मोस्ट पैंतालिस परसेंट टोटल एलक्टोरेट्स जो है उसी रिजन फोर के अंदर है तो अगर आप मेरे से सवाल पूछते हैं कि क्या वो पार्टी जीत जाएगी इसमें सबसे बढ़ा इस यह है कि क्या अब जो रिकाउंटिंग हो है उह होता है कर लोगतंत्र है तो जो घयाना के लोग चाते हैं वो हम चाते हैं सबाल सिर्फ यह है कि जो भी प्रकृया अपनाई जाए वो कानून सम्मत हो अब उसके अंदर अगा रिगिंग एलीगेशन लग रहे हैं और क्रेडिब एविड़र गेंविडेंस मिल रहे हैं कि उसके अंदर जो है वो रिगिंग है तो फिर उसको तो मुझे लगता है कि हम लोगों को उसके उपर ऐसा ही स्टेंड लेना चाहिए कि नियम के मताबिक, कानून के मताबिक, जो भी पार्टी, जो वहां के लोग चाहते हैं, वो सरकार आनी चाहिए, इसमें का देख करते हैं कि चुनाओ गणना की प्रद्धत है वहां वो बिल्कुल पुखता है, तो हर एक रिजन का एक से दस में चार को छोर कर, सब के वोट काउंट करके सब के सिगनिचर लिये गए और उसके बाद उसमें ताला लगाया गया, उसकी कौपी है, यहां का भी है, इसके मताबिक भार करती है, वही उसी को विजयी होना है, लेकिन यही सबाल जब इंटरनेशनल वहां के पांच देशों के राजदूत ने जा करके, जो एक सासिक कदम है, राष्टपनी से मुलकात की, और कहा कि आप यहां प्रदार तंत्र का गला घुट रहे हैं, लेकिन उन्होंने इस पर ध करते हैं, क्योंकि अभी यह किया, कि एक स्प्रेट सित ले आए, और कहा कि यह है रिजल, और जो असली है उसको छोड़ दिया, तो इससे क्या होता है, कि उनका यह इंटेंशन होता है, कि वो नहीं होने देंगे, उसलिए दो दिनों से, कैनी कम अबजेद्वार आए हुए ह और गिलती सुरू नहीं करवा रहे हैं, लेकिन उनको यह चितावनी दे दी गई है, कि अगर आप ऐसा करेंगे, तो आप आई सोलेक्शन में चले जाएंगे, और अमेरिका ने कहा है, कि उनको आर्थित सेंक्शन भी लगाए जा सकता है, और उस स्थित में वो सरकार नहीं करें कुछ, हम चाहते हैं, और हमने अपनी ओर से दिया है, क्योंकि जब USA के विदेश मंत्री, Secretary of State कर रहे हैं, जब England के कर रहे हैं, जब Canada के कर रहे हैं, ABCS, European Union कर रहा है, और भी कई देश कर रहे हैं, तो हमारे तो अपने लोग वहाँ हैं, और हम चाहते हैं कि भारत सरकार समर्थन का, अगर वो जीत रहा है, दूसरी पाटी जीत रहा है, भारत सरकार जीतने थे, लेकिन जब भारत सरकार अफ्रिकन के हित में, South Africa में लराई लर सकती है, तो अपने लोगों के लिए, अपने लोग हैं, हमारे अपने हैं, भारत वंसी हैं, उनको हमने, वह हमारे तर है, उसके कुछ और कारण हो सकते हैं, मैं नहीं कहुंगा कि भारत सरकार के मन में उसके प्रति दर्द नहीं है, भारत सरकार को उतना ही दर्द है, जितना हमको आपको है, लेकिन कहीं न कहीं, कम्मुनिकेशन गैप है, और ये हमारे लोगों की सरकार उपेक्षा नहीं कर सकत लेकिन उदासींता भी हमारे लिए धातक है क्योंफी वोलूम निरास हो रहे हैं और प्रजात कंत्र और संसद्य जो लोग कंत्र है उसके सामने प्रस्ण वाचक चिन्ह लगाने वाजे समय में भारत सरकार को चुक रहना एक अप्राइब दोनों आदमी से मेरा एक आखरी सवा लेकि गयाना देश भारत और भारतियों के लिए कितना महत्पूर ने देखिए जो जो महत्व है उसके कई पहलू है पहली बात तो जैसे नारायन जी ने बताया कि अभी भी 38 से 40 प्रतिशत लोग जो है वहां पर भारतिये मूल के हैं तो सामाजिक संस्कृतिक रूप से मतल नहीं लेकिन उसमें पोटेंशल बहुत है अभी कुछी वर्ष पहले वहां पर जो तेल के बहुत बड़े भंडार मिले हैं और वो भंडार उसकी क्षमता जो है वो इतनी है कि अगले 10 बरस के अंदर गयाना जो है वर्ड के जो टॉप 10 ओयल प्रोडूसिंग कंट्रीज के अंदर आ सकता है आप हैरान हो जाएंगे यह जानके के उसकी GDP में ग्रोथ जो है अब तो भी तो तेल के रेट कम है लेकिन जिस समय हम उसको 70-80 डॉलर के करीब अगर हम तेल के डॉलर के रेट माने तो GDP में ग्रोथ रेट उसका इवन अप टू 80% पर एनम तक मतलब जो है अ और विक्सित देशों की गिंती में आ सकता है अगर दस बरस तक वो इस भंडार को ठीक तरीके से इस्तेमाल करें और इसी लिए यह चुनाव और महत्तोपूर्ण है कि अगर वहां पर एक लेजिटिमेट सरकार आती है तो सारे गयाना के लोगों के लिए अब खार्डी भार व्यक्ति को उस एकोनॉमिक भूम का बेनिफिट मिलेगा लेकिन अगर आप कलपना करें के ऐसी स्थिति आ गई कि अंतराष्टे समुदाय को यह लगता है कि वहां पर यह जो सरकार आई है वो इल लेजिटिमेट है वो आईसोलेशन उसको फेस करना पड़ता है संक्शन लोग तो उसमें खाली भारतिय नहीं सफर करेंगे उसमें सब सफर करेंगे तो इसलिए मुझे लगता है कि जब आपने पहला भी सवाल पूछा के भारत सरकार का तो वहां के लोगों की भी अपेक्षा है वेह सरकार भी उसके बारे में कुछ बोले करके यह मतलब आपके और मेरा दूसरा भाई खेत में काम करता है, चाहे अर्थिक इस्थिती दोनों हो, मा के लिए सभी मुहत्यपूर्ण हैं, प्यारे हैं, वो हमको भारत माता मानते हैं, वो एक ऐसा देश है, जहां भारत से बाहर एक भारत मंची को सबसे पहले मुख्यमंतरी और प्रधान मंतरी बढाया। आज हमारे प्रदान मंत्री भी और रश्थ्पति भी करते हैं कि भारत से बहार हमारे इतने राष्ट प्रश्थ रह जेख्ष हैं, वहां चार-चार-पांच-पांच भारत मंशी लोग वहां के रश्थ्पति रह चुके हैं। वहां इंटरनेशनल कोर्ट अब जस्टिस में हमारे गाइनी रह चुके हैं, वहां मंदिर में आप देखेंगे घंटियों की आवाज, रामचरित मानस का पार्थ, और अभी इस संकट के बावजूद, अगर आप देखें जाकर के करेवियन काउनीती में जाके तो इतने उमंग से सब होली मना रहे हैं, चोताल और गीत गा रहे हैं, कि ये हमारे आर्थिक संपनता जो होने वाली है, उससे ज़्यादा हमारे सांस क्रिटिक संबंधों का एक महान केंगर है, और ये आज जो एक नया डिप्लोमेसी चला है, इसको सौफ्ट डिप्लोमेसी कहते हैं, या कल्ट्रल डिमोक्राश गरते हैं, उसका ये उस दिफ्टी से ये बहुत महत्वपून है, ये देश ऐसे हैं कि भारत का कोई भी आदमी किसी पद्पर उनाइटे डेशन में ख़डा हो हमारा समर्थन करते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट में समर्थन करते हैं, इस देश ने भारत से पहले Commonwealth में से कर्टर गाइनी इंडियन, इंदो गाइनी सर्द्रामफल, वहां के सर्केटर जेनल रह चुके हैं, और हमारे तब-तब नहीं हुए थे, तो छोटा सी नहीं होता है, देश की सांस्कृतिक आर्थिक आरहार और देश की विरासत ऐसी हैं कि वो भारत से जुरे रहेंगे, और भारत उन से जुरा रहेगा, हमने भी काफी उनको सहायता प्रदान की है, इस्टेडियम बना के दिया है, वहां के लड़के हिंदी सीखने आते हैं, वहां के लड़के जो है हमारे नो इंडिया प्रोग्राम में, जो बच्चों को बुलाते हैं, यहां बैठे रहते हैं और इतना अनुराग से बोलते हैं, एकोनोमिक कल्चरल एक्स्चेंज में कथक डान सीख रहे हैं, तो हमारे जो सांस्कृतिक जुराओ है, वह बहुत मजबूत है, और वह उनके लिए भी महत्तकूल है, हमारे लिए भी महत्तकूल है, और हमीं पूरा इस संबंद को बना करके रखना ह बहुत बहुत धन्यवाद आप दोना आदमी का, मुझे उमीद है कि बहुत जल्ली गयना देश से कुछ खुसकोबरी सुनने को मिलेगा, कैमरामेन अबधेश के साथ के साथ के सक्मरजा, हिंदुस्तान समचार, दिल्ले